जैसा कि हमें पता है कि SEO दो इस्वों में डिवाइडीड है On-Page Optimization और Off-Page Optimization हमने तो दोने पर बात करनी है लेकिन सवाल यह है कि On-Page Optimization कितनी जरूरी है एक अंदाजे के मताबिक यह समझा जाता था कि On-Page Optimization तकरीबन 30% importance रखती है SEO के अंदर यह नहीं कि अगर आप SEO को 100% पर divide करें तो 30% जो है वो On-Page है बाकी सारी Off-Page है Off-Page से मराद link building भी है So On-Page और Off-Page का तकरीबन 30% और 70% का difference था लेकिन वक्त के साथ साथ यह shift हो गया अब कुछ लोग यह कहते हैं कि SEO जो है On-Page वो 70% है जबके Off-Page 30% रह गी है यह क्यों हुआ? यह इस तरह से होता है कि Google जैसे जैसे अपडेट हो रहा है Google जैसे जैसे इवाल्व कर रहा है अपने सर्चिस को उस उस तरह से importance बदल दी जा रही है कुछ ranking factors उपर आ जाते हैं कुछ ranking factors नीशे चले जाते हैं और जो गूगल दोसों से ज़्यादा सवाल पूछता है कुछ की आमियत बढ़ जाती है कुछ की आमियत कम हो जाती है और फिर जब यह बढ़ती और कम होती है इसमें यह भी चीज़ नौट करना ज़रूरी है कि अकसर कुछ factors खतम भी हो जाते हैं और बहुत सारी ऐसे factors जो Google ने नए भी launch की है तो यह सब चीज़े हमने discuss की थी जब हमने गूगल सर्च की बात यह थी और गूगल कैसे बेतरी इन सर्च इंजन है हमने तब यही जिकर किया था कि गूगल कैसे कैसे अपने आपको अपडेट करता रहता है नए चीज़ें इंटर्डियूस करता है ताकि उसका यूजर उसके ओपर आए जब और उस बेतरी इन इन्फरमेशन उससे एक्स्टेक्ट कर सके और जब वो इन्फरमेशन एक्स्टेक्ट करेगा तब ही गूगल विन करेगा हमने यह नहीं देखना कि ओन पेज कितनी इंपॉर्णट है कि वो 70% है या 30% है सवाल यह है कि क्या on page optimization जरूरी है तो जी हाँ on page optimization बहुत जरूरी है और हमने इस पे पूरी तरह से इसको optimize करना है और हमने इसलिए website का structure भी discuss किया और इसलिए हमने website की content की बात भी की कि कितने pages बनाने चाहिए तो यह सब चीज़े जरूरी है और हमने इसको करना है हमें यह तो नहीं पता कि कितनी जरूरी है लेकिन हमें यह पता है कि इसका role दिन बढ़ दिन बढ़ रहा है और इसी वज़़ा से content की तरफ लोग ज़्यदा रुज़ान करते चले जा रहे है और जितना ज़्यदा content आपकी website पे होगा उतना ज़्यदा आपके लिए बहतर होगा तो आपने on page को ignore नहीं करना on page optimization बहुत जरूरी है और हम मजीद बात करेंगे किसमें क्या क्या शुमार होता है